है फ्रेंट्स टुडेए आइ टेल यू श्रीमाद भगवद गिता या थारूर बुमिका तो लिस्निंग केरफुली एंड कमेंट लेट्स स्टार्ट सारांच यह है नेक्स्ट पार्ट बुमिका जो नेक्स्ट पार्ट सारांच यह है कि भगवद गीता दिव्य साहित्य है जिसको द्यान पूर्वक पढ़ना चाहिए गीता सास्त्र मिदम पुनियम यम पठेत प्रयत पुमान यदि कोई भगवद गीता को देशों का पालन करे तो वो जीवन के दुखों तथा चिन्ताओं से मुक्त हो सकता है भैसो का दिवर जित वैस जीवन में सारे भैस में मुक्त हो जाएगा और उसका अगला जिवन अध्यात्मिक होगा है गीता गेयन सिलश्य प्रनायाम परप्ष्य च नेव संति ही पापानी पूर्वजनम कृतानी च यदि कोई भगवद गीता को निष्टा तका गंभीरता के साथ पढ़ता है तो भगवान की किर्पा से उसके सारे पूर्वद उसकर्मों के फलों का उस पर कोई परभाव नहीं पढ़ता है भगवान भगवद गीता के अंतिम अंस में जोर देकर कहते हैं सर्वधर्मान परितियज्य मामेकम सरनम वज्र अहम त्वाम सर्वपापेव्यो मौक्षी श्यामी माच सूच सब धर्म को क्या करेकमातर मेरी ही सरनमयाओ मैं तुम्हें समस्त पापों से मुक्ष कर दूँगा तुम डरो मत इस परकार अपनी सरनमे आय भग का पूरा उत्तरदायत्य भगवान अपने उपर ले लेते हैं और उसके समस्त पापों को छमा कर देते हैं मली में मूचनम पुमसाम जल शनानाम दिने दिने सिक्रीत गीता मिरित शनानम संसारम रम लनाशनम मनुस से जल में शनान करके नित्य अपने को स्वक्ष कर सकता है लेकिन यदि कोई भगवार गीता जल में एक बार भी सनान कर ले तो वो भोतिक जीवन की मलिंता से सदा सदा के लिए मुख्थ हो जाता है गीता सुगिता करतब्या की मन्ये सास्त्रविस तरे याश्वम पदनाम भश्यम मुख पद्द्विनि स्रिता जोकी भगवद गीता भरवान के मुख से निकलती है अते किसी अइन्य वेदिक साहित्य को पढ़ने किया सकता नहीं रहती उसे केवल भगवद गीता का ही ध्यान पूर्वग तथा मनोयोग से सरवन तथा पठन करना चाहिए वर्तमान यूग में लोग संसारिक कारियों में इतने वैस्त हैं कि उनके लिए समस्त वेदिक साहित्य का इध्यन करपाना संभव नहीं है परंतु इसके आसकता भी नहीं है केवल एक उस्तरवर्वद गीता ही पर्याब थे क्योंकि ये समस्त वेदिक गरंतों का सार है और इसका प्रवचन भगवान ने किया है जैसा कि कहा गया है भारतामिरित सर्वश्यम विष्णु वक्त्राद्वीनि स्रीतम गीता गड़ो दपम पित्वा कुनरजनम ना बिद्धते जो गंगाजल पीता है वो मुक्ति प्राप्त करता है अते उसके लिए क्या कहा जाए जो भगवद गीता का अमरित पान करता हो भगवद गीता महाभारत का अमरित है उसे इसे भगवान क्रिस ने निश्वयम सुनाया है भगवद गीता भगवान के मुख से निकली है और गंगा भगवान के चर्ण कमलों से निकली है, निसंदे भगवान के मुक्त थचर्णों से कोई अंतर नहीं है, लेकिन निस्पक्ष अधियन से हम पाएंगे कि भगवत गिता गंगा जलकी अपेच्छाधिक महतपून है सर्वोप निशदू गावो दुगधा गोपाल नंदन पार्थोवत सह सुधीर भोगता दुगधम गिता मिरितम महतपून गिता जो समस्तु अपनिशदू का सार है, गाई के तुलिय है और गवाल बाल के रूप में विख्याद भगवान किरिश्न इस गाई को दुग रहे है अर्जून बच्छडे के समान है और सारे बिद्वान तथा सुध भक्त भगवद गिता के अमृत में दूद का पान करने वाले हैं एकम सास्त्रम देव की पुत्र गितम एको देवो देव की पुत्र एव एको मंत्रश्य नमामियाने कर्म कर्मा पी एकम तश्य देवश्य शेवा आज के योग में लोग एक सास्त्र एक इश्वर एक धर में तथा एक बृत्ति के लिए अत्यान तो सुखें या ते एक सास्त्रम देव की पुत्र गितम केवल एक सास्त्र भगवद गीता हो जो सारे बिश्व के लिए हो ए को देव देविकी पूत्र, ए सारे विस्व के लिए एक इस्वरह सृ क्रिश्न, एको मंत्रेश्य, मंत्रेश्य, मं मंत्रेश्य टश्य, नमानी यानी और एक मंत्र, एक प्रातना हो, उनके नाम का किर्तन, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, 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 Hare Hare, कर्माप्येकं तश्यदेवश्यश्यश्यवा, किवल एकिकार्यव भग्वान कि सेवा. So I hope guys you like this video and subscribe my YouTube channel and this is all parts of Bhoomi Ka I. I read and next part Adhyaay, we go to Adhyaay, so thanks for watching, bye.